Hello everyone, welcome back on Commerce Hurricanes. बच्चों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हम आज ये डिस्कस करेंगे कि consumer behaviour subject में कौन-कौन से important questions हैं। जी हाँ, consumer behaviour M.Com 3rd semester का जो सिलेबस है उसमें कौन-कौन से important question है जिनको करने से आप exam में अच्छे marks ले सकते हैं। वैसे भी exam सीजन आ गया है, फेस्टिवल सीजन बंद हो गया है, अब तो सबको tension हो रही होगी। तो अगर abhi Tak आपने कुछ नहीं भी पढ़ा है, tension लेने की जरूरत नहीं है। Why fear when Namit ma'am is here, ठीक है। तो मैं आज आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस बताने वाली हूँ जिनको कर लिया अगर आपने तो आप डेफिनेटली exam में अच्छा score कर जाएंगे। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है कि इंडिया में इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं और सबका सिलेबस अलग है और exam पैटर्न भी कुछ हद तक अलग है, तो इसीलिए एक ही, आ, मतलब सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए अलग-अलग video बनाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो मैंने क्या कोशिश की है कि एक ही video में सभी यूनिवर्सिटीज़ के important topics मैंने यहाँ बताए हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, आप, अ, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग important questions हैं वो आपको यहाँ से देख लेने हैं। बस इतनी सी मेहनत आपको करनी है, बाकी सब मैंने किया हुआ है, ठीक है। आपको बस क्या करना है, अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो जो क्वेश्चंस यहाँ हैं वो आपको अच्छे से तैयार कर लेने हैं। हाँ, ये मैं आपको गारंटी देती हूँ कि, अ, लगभग 80% सिलेबस तो सभी यूनिवर्सिटीज़ का सेम ही होता है, तो इसलिए यहाँ से जो क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाली हूँ वो बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो tension नहीं लेना, ये नहीं सोचना कि पता नहीं एक्स्ट्रा करवा रहे हैं, एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। बिल्कुल आपको सटीक आंसर्स, अ, क्वेश्चंस बताऊंगी मैं, जिनको आप करेंगे तो अच्छा score हो जाएगा। शॉर्ट क्वेश्चंस में तो देखिए कुछ कह नहीं सकते क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चंस में कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है, लेकिन हाँ लॉन्ग क्वेश्चंस में हम, अ, बता सकते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आप अच्छे से करें। तो चलिए देर किस बात की, जल्दी से video start करते हैं। मगर उससे पहले video पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, भाई दूसरों का भी तो भला होना चाहिए। video लाइक कर दीजिएगा और channel को SUBSCRIBE कर दीजिएगा वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। लॉन्ग आंसर्स लिखते समय हमेशा आपको ध्यान रखना है कि आंसर जो है वो इंप्रेसिव होना चाहिए, सुंदर लगना चाहिए। सुंदर का मतलब कि प्रॉपर उसमें डायग्राम बने होने चाहिए, हेडिंग्स और सब हेडिंग्स को अंडरलाइन अच्छे से किया होना चाहिए ताकि आपको अच्छे marks मिले। वैसे मैंने इस पर भी video बनाई है कि कैसे आप exam में अच्छे answer attempt करें, आप वो video भी देखिए ज़रूर, आपको बहुत हेल्प हो जाएगी। video का लिंक मैं आपको इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करते। हमारा फर्स्ट topic जो है that is importance of studying consumer behaviour. ये पॉइंट्स आपको लर्न करने हैं, हेडिंग्स और उसके अंदर की एक्सप्लेनेशन। देन नेक्स्ट है constituents of consumer behaviour. Third, what is development of marketing concept in consumer behaviour.
Factors influencing consumer behaviour और different fields to the knowledge of consumer behaviour. Factors influencing यहाँ आपको बताने हैं। मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपसे फैक्टर्स पूछे जाते हैं किसी भी चीज़ में, टॉपिक में, तो आपको आंसर अच्छा लगा, आ, मतलब प्रेजेंटेबल बनाने के लिए आप इस, इस तरीके से लिख सकते हैं। जैसे आपने लिखा फैक्टर्स अफेक्टिंग, जो भी टॉपिक का नाम है उसको सेंटर में लिखकर और उसके सारे फैक्टर्स इस तरीके से डायग्राम बनाकर आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। एक फैक्टर यहाँ, देन थर्ड यहाँ, सेकंड, इस तरीके से इसमें आप फैक्टर्स लिखेंगे तो आपका आंसर बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है seventies model of consumer behaviour, ये आपको करना है। इसके बाद थ्योरीज ऑफ consumer behaviour, वैसे तो हमारे पास बहुत सारी थ्योरीज हैं, मगर उसमें से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैंने उनके नेम मेंशन यहाँ कर दिए हैं। इनके अलावा अगर आपके सिलेबस में कोई है तो आप उनको थोड़ा स्किप कर सकते हो, लेकिन इनको तो आपने बहुत अच्छे से करना है। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगी कि उन थ्योरीज की थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेना, क्योंकि कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में वो पूछा जा सकता है। वैसे थ्योरीज ज़्यादातर शॉर्ट में पूछते नहीं है, बट एग्जामिनर का कुछ नहीं पता, वो कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, है ना। तो थ्योरीज पे शॉर्ट क्वेश्चन तो बहुत रेयर ही आता है, लॉन्ग क्वेश्चन इस पर बनते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा consumer decision making process. Consumer का डिसीजन मेकिंग का जो प्रोसेस है वो क्या है, वो प्रोसेस आपको बताना है। एक बात और दोबारा बताना चाहूंगी, प्रोसेसेस अगर आपसे पूछे जाए किसी भी चीज के तो वो भी आपको डायग्राम के थ्रू बताना ज्यादा अच्छा रहता है। आप क्या करिए, ये नहीं कि बस हेडिंग डाली प्रोसेस की और नीचे answer points one two three लिखने लग गए, नहीं। पहले आपको क्या करना है, इस तरीके से सपोज आपके फाइव स्टेप्स हैं प्रोसेस में, तो आप इस तरीके से फाइव बॉक्सेस बना सकते हैं, ठीक है, और ये इस तरीके से चेन बना दीजिए ये, और हर स्टेप का जो नाम है वो इसमें लिख दीजिए। फिर उसके बाद आप नीचे points one by one explain कीजिए, इससे आंसर अच्छा लगता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आपके पूरे सिलेबस में जितने भी टॉपिक्स में प्रोसेस पूछा गया है वो सभी टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। क्यों? क्योंकि प्रोसेस के ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड एंड टेन परसेंट आता है, ठीक है। किसी भी चीज का प्रोसेस तो वो पूछते ही पूछते हैं, तो प्रोसेस जितने भी हैं सारे अच्छे से करने हैं। बट हाँ, जो प्रोसेस मैं यहाँ बता रही हूँ वो तो डेफिनेटली करके जाने, क्योंकि वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है determinants and factors influencing consumer behaviour, then family role and structure in consumer behaviour, characteristics of organizational buyer, purchase and demand in organizational buying behaviour, organizational buying buyer decision process, ठीक है, इसमें भी प्रोसेस पूछा है। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशनल बाइंग रोल्स या decision making perspective in service consumer behaviour, then elements of risk in service buying decision process, consumer behaviour in service encounter, and then models, consumer behaviour के मॉडल्स वैसे तो बहुत सारे हैं, बट ये वाले बेसिकली इंपॉर्टेंट मॉडल्स हैं जिन पर आपको फोकस करना है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ मूव ऑन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है explain determinants of consumer behaviour. Determinants का मतलब भी फैक्टर्स अफेक्टिंग ही होता है, ठीक है। तो आपसे यहाँ फैक्टर्स अफेक्टिंग consumer behaviour पूछा गया है। Next, relationship between consumer behaviour and marketing strategy. Consumer behaviour का मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से क्या रिलेशन है वो पूछा गया है। Need for power affiliation and achievement, ये क्या चीज़ है, ये एक थ्योरी है, वो आपसे पूछी गई है। And find out 3 advertisements for different product that are design to appeal this need, यानी कि जो need for power and affiliation में है उन नीड्स को फुलफिल करने के लिए कौन, कोई भी 3 प्रोडक्ट्स आपको बनाने हैं और उससे रिलेटेड एड बनानी है, ठीक है। तो कई बार एग्जामिनर इस तरह के ट्रिकी क्वेश्चंस भी आपसे पूछ सकते हैं, सिर्फ डायरेक्ट क्वेश्चंस ही नहीं आते। तो यहाँ पर आपको खुद से दिमाग लगना, लगाना पड़ेगा, इमेजिन करना पड़ेगा कोई भी 3 प्रोडक्ट और उनसे फिर एडवर्टीजमेंट बनानी है जो उस नीड को फुलफिल कर सके जो इसमें होती है। बात समझ आई, क्वेश्चन का मीनिंग क्लियर हुआ। नेक्स्ट है concept of perception selection and what are the factors affecting it, ठीक है। तो परसेप्शन सिलेक्शन के टाइम कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं वो पूछा गया है। What is the concept of lifestyle establishment relationship between the lifestyle and purchase decision. तो यहाँ पूछा आपसे कि कॉन्सेप्ट ऑफ लाइफस्टाइल एस्टैब्लिश क्या होता है, ठीक है, और फिर एस्टैब्लिशमेंट रिलेशनशिप बिटवीन लाइफस्टाइल और इन दोनों के बीच में रिलेशन एस्टैब्लिश करके आपको आंसर एक्सप्लेन करना है। तो ये एक अलग पोर्शन है, ये एक अलग पोर्शन है। जब एक ही क्वेश्चन में दो चीजें पूछी जाएं तब आपको 13 टू 15 पॉइंट्स लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्क्स का डिवीजन हो जाता है वहां पे, ठीक है। सपोज आपका 15 मार्क्स का एक क्वेश्चन है तो वो सारे के सारे 15 नंबर इसके लिए नहीं है, उसमें क्या होगा 15 में से कुछ नंबर इसके लिए होंगे, कुछ इसके लिए, ठीक है। तो आप आंसर को डिवाइड कर देंगे, पहले इसको एक्सप्लेन करेंगे फिर इसको एक्सप्लेन करेंगे, थोड़े कम पॉइंट्स भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट, अडॉप्शन प्रोसेस क्या है वो आपको बताना है। देन consumer behaviour मॉडल्स, ठीक है, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं पहले भी कुछ मॉडल्स के बारे में, ठीक है। Then consumer research methods and tools, consumer research के कौन से मेथड्स होते हैं और कौन से टूल्स होते हैं वो पूछे गए हैं। नेक्स्ट आता है theories of personality and self concept and how does personality determine consumer behaviour, यानी एक इंसान की पर्सनैलिटी उसके कंज्यूमर के बिहेवियर को कैसे अफेक्ट करती है। जैसे कि मेरी जो पर्सनैलिटी होगी मैं उसके अकॉर्डिंग ही सामान खरीदूंगी, तो वो कैसे अफेक्ट करती है वो पूछा गया है। Then nature of social class and discuss approaches for measuring the social class. Then consumer image, imagery and perceived risk क्या होता है वो बताना है। Process of diffusion and innovation, जैसा कि मैंने पहले भी कहा प्रोसेस तो सारे आपको करने हैं। Then current trends and ethical issues in consumer behaviour studies, how can a consumer arrive at decision, explain various stages. क्या पूछा है यहाँ पर, यस, बिल्कुल सही। यहाँ पर आपसे पूछा है कि कंज्यूमर का बाइंग डिसीजन जो होता है ना, उसके स्टेप्स पूछे गए हैं। अब जरूरी नहीं है आपसे सीधा पूछे कंज्यूमर बाइंग डिसीजन बताओ, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कैसे एक कंज्यूमर एक डिसीजन तक पहुँचता है और फिर सामान खरीदता है, तो उसके स्टेजेस बताइए। तो क्वेश्चन को घुमा फिरा के भी पूछा जा सकता है। Next, what is the consumer value and why it is important to marketer, ठीक है। Then consumer involvement models and their suitability to different organisation, कैसे वो मॉडल्स अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं वो पता होना चाहिए। Then what essential elements are required to understand consumer decision making and how does processing of information affects consumer involvement. And then Maslow's hierarchy theory, अगर आपके सिलेबस में मास्लो की नीड हायरार्की थ्योरी है तो वो ज़रूर करके जाएगा, क्योंकि उस पर क्वेश्चन आता है, चाहे शॉर्ट आए चाहे लॉन्ग आए, आता ज़रूर है, ठीक है। तो इसके साथ हमारे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज यही खत्म होती है। अगर आप इतना भी करके जाते हैं ना तो डेफिनेटली आपके स-, अच्छे marks आ जाएंगे। अच्छे से पढ़िए, all the best for your exam.